नमस्कार, मैं हूं doctor Brinda Singh, associate professor home science. पिछले वीडियो में मैंने Rayon रेशे की तैयारी, Rayon रेशे के प्रकार और Rayon रेशम रेशम को, Rayon रेशा को कृत्रिम रेशम क्यों कहते हैं, इन सब बातों के बारे में जानकारी प्रदान की थी। आज की वीडियो में मैं Rayon की विशेषताओं के बारे में चर्चा करूंगी कि Rayon की क्या-क्या विशेषताएं हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Rayon. तो विशेषताओं को जानने के लिए सबसे पहले हमें दो विशेषताओं के बारे में पहले भी बताती थी। जब भी आप क्लोथिंग टेक्सटाइल के कोई भी फाइबर आप उठाएं, चाहे आप कॉटन लीजिए, लिनन लीजिए, जूट लीजिए, हेम्प लीजिए, तो उनकी दोनों ही विशेषताओं के बारे में हमें चर्चा करना पड़ता है। एक पहले होता है भौतिक विशेषताएं, जिसको हम फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स कहते हैं, और दूसरा होता है केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, रासायनिक विशेषताएं। भौतिक विशेषताओं में हम पहला देखेंगे उसका संगठन। और Rayon चाहे चाहे जिस विधि से भी आप तैयार किए गए हों, चाहे कुप्रामीनियम विधि हो, सेलुलोज एसीटेट विधि हो, नाइट्रोसेलुलोज विधि हो, विस्कोस विधि हो, इनके मूल आधार सेलुलोज होता है, क्योंकि ये पौधों से प्राप्त होता है, चाहे बांस की लुगदी हो, कपास का लिंटर हो या लकड़ी की लुगदी हो, तो ये इनमें सेलुलोज होता है इनके संगठन में। और सेलुलोज में क्या है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। जो कपास में जिस प्रकार का गुण होता है वही गुण आपको Rayon में भी देखने को मिलता है। दूसरा है सूक्ष्मदर्शीय रचना एवं रूप, microscopic structure and appearance. Rayon की सूक्ष्मदर्शीय रचना उसके निर्माण विधियों पर निर्भर करती है। जैसे विस्कोस Rayon की अनुप्रस्थ काट अगर आप सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे तो दांतेदार किनारे वाली दिखाई देती हैं। विस्कोस Rayon उनका किनारा कटा कटा दांत की तरह दिखाई देता है। अनुप्रस्थ काट में यह छड़ जैसा दिखता है, जिसमें पतली पतली धागे के समान धारियां पूरी लंबाई में दिखती हैं। ये धारियां चमकदार दिखाई देती हैं। चमक होने की दशा में ये छोटे छोटे काले धब्बे जैसे दिखते हैं। अगर आप कुप्रामीनियम Rayon के अनुदैर्ध्य काट देखेंगे तो महीन, चिकना, छड़नुमा, चमकदार रेशम की तरह दिखाई देता है। एसीटोट Rayon का अनुदैर्ध्य काट देखेंगे तो ये भी छड़ के समान दिखाई देता है। इसमें चमक कम रहती है। पूरी लंबाई में गहरी खांच या कटाव, जिसको हम ग्रुप्स कहते हैं, दिखाई देता है। इसका अनुप्रस्थ काट कुब्बेदार, बल्बस, लौंग की पत्ती, क्लोव लीव्स की तरह दिखाई देता है और इनके किनारे दांतेदार होते हैं। नाइट्रोसेलुलोज विधि द्वारा Rayon का उत्पादन नहीं होता है, इसलिए सूक्ष्मदर्शी रचना का इसका प्रश्न ही नहीं उठता। अब आप पूछेंगे कि क्यों नहीं होता, क्योंकि मैंने कई बार बताया है नाइट्रोसेलुलोज विधि द्वारा जिन रेशम Rayon का निर्माण किया जाता है, जिन Rayon रेशों का निर्माण किया जाता है, वे काफ़ी महंगे होते हैं और ज्वलनशील होते हैं, जल्दी ही आग पकड़ लेते हैं। तो क्या आप चाहेंगे कि ऐसा वस्त्र पहन करके आप अगर किचन में जाएं और जल्दी से आग पकड़ ले और इंसान जल जाए, तो वैसे वस्त्र कौन खरीदना पसंद करेगा? इसलिए नाइट्रोसेलुलोज विधि द्वारा Rayon का उत्पादन नहीं होता है और इसलिए इसके सूक्ष्मदर्शी रचना का प्रश्न ही नहीं उठता है। तीसरा इसका लंबाई, तो मैंने आपको पहले बताया कि मानवकृत रेशा है। आप इसको अपने प्रयोजन के अनुसार जितना चाहें उतना छोटा अथवा जितना चाहें उतना अविरल लंबाई के धागे प्राप्त कर सकते हैं, रेशे प्राप्त कर सकते हैं। लंबे रेशे फिलामेंट कहलाते हैं, पहले भी आपको बताया था, और छोटे रेशे क्या कहलाते हैं बताइए आप। अभी मैंने बताया था, पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था आपको, लिंटर्स। छोटे रेशे को हम लिंटर्स कहते हैं और बड़े रेशे को हम फिलामेंट कहते हैं। इनसे अत्यंत सुंदर रेशम के समान चिकने सतह वाले व कोमल वस्त्रों का निर्माण होता है। छोटे रेशे जिन्हें हम स्टेपल कहते हैं, इन्हें टो भी कहते हैं, इन्हें भिन्न भिन्न रेशों के साथ मिला करके विभिन्न प्रकार के वस्त्र बनाए जाते हैं। और जो लिंटर्स हैं वो कपास के रेश, छोटे रेशे हैं उनको हम लिंटर्स कहते हैं, और छोटे रेशे कपास के भी जो थोड़े छोटे होते हैं उनको स्टेपल कहते हैं, और बिल्कुल छोटे होते हैं जिनका कोई काम नहीं होता वो लिंटर्स कहलाते हैं। ठीक है। चौथा इसका डायमीटर, व्यास। स्पिनरेट के छिद्रों के आकार में परिवर्तन लाकर एवं नियंत्रित करके Rayon के रेशों को समान व्यास वाला बनाया जाता है। रेशों के व्यास में भिन्नता लाने के लिए दबाव परिवर्तित करना होता है, जिससे गाढ़ा घोल स्पिनरेट से नियंत्रित प्रवाह से निकले। इस प्रकार भिन्न भिन्न व्यास का रेशा बनाया जाता है। कुछ रेशे अत्यंत बारीक होते हैं, जिनसे एक सूत निर्माण के लिए 100 से 150 बारीक रेशों की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद मजबूती। Rayon के रेशों में उनकी अपेक्षा अधिक मजबूती होती है, परंतु सिल्क की अपेक्षा जो रेशम का धागा है उससे एक तिहाई कम मजबूती रहती है। सूखी अवस्था में ये अधिक मजबूत होते हैं और गीली अवस्था में इनकी मजबूती 40 से 70 प्रतिशत तक कम हो जाती है। सूखने के पश्चात ये पुनः अपनी खोई हुई मजबूती को प्राप्त कर लेते हैं। अतः वस्त्र की सफाई धुलाई करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए, इन्हें रगड़ रगड़ कर नहीं धोना चाहिए। एक मैं अपना अनुभव बताती हूँ। बहुत पहले मैंने एक Rayon का नाइटी खरीदा था और उसको मैंने पहना पहना तो किताबों में तो मैंने ज़रूर आपकी तरह बीएससी में पढ़ करके आए थे कि Rayon का रेशा जो है सूखने पर मजबूत हो जाता है और गीला होने पर ये कमज़ोर हो जाता है, लेकिन इसको मैंने व्यवहारिकता में नहीं अपनाया और उनको खूब मैंने रगड़ रगड़ करके धोया, तो जहाँ से मैंने रगड़ के धोया वहीं से ये फट गए। इसलिए कभी भी आप Rayon के रेशे को रगड़ रगड़ कर नहीं धोएं।
और रेशमी वस्त्र के समान ही इसकी धुलाई करते समय अतिरिक्त सतर्कता, एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। लस्टर अगर आप देखेंगे चमक, तो रेशम का रेशे की तरह ये चमकदार होता है। चूँकि ये रेशा मानवकृत रेशा है तो ये काफ़ी चमकदार होता है और इसकी चमक को कम करने के लिए टिटेनियम डाइऑक्साइड, मिनरल ऑयल्स, मोम, पैराफिन इत्यादि डालते हैं, जिससे इसकी चमक कम हो जाती है। और परिधान के प्रयोजन के अनुसार इसकी चमक कम, अधिक अथवा मंद या फीका किया जा सकता है। अस्थायी चमक कम करने के लिए Rayon निर्माण हेतु तैयार गाढ़े घोल, कोलॉइडल घोल में टिटेनियम डाइऑक्साइड, तेल आदि मिला दिया जाता है। तब इसे स्पिनरेट के छिद्रों से होकर गुजारते हैं। तेल बिखर कर सूक्ष्म बुलबुले माइक्रोस्कोपिक बबल्स बना देते हैं जो चमक को परिवर्तित कर देते हैं। रंग देखेंगे तो सामान्यतः Rayon का रेशा श्वेत रंग का होता है, परंतु इन्हें भिन्न भिन्न रंगों में बना सकते हैं। और जिस रंग का आप रेशा बनाना चाहते हैं उस रंग को कोलॉइडल सॉल्यूशन में स्पिनरेट में डालने से पहले ही मिला देते हैं और फिर उस कोलॉइडल सॉल्यूशन को स्पिनरेट से निकालते हैं। इस प्रकार की रंगाई से रेशे के भीतर तक रंग प्रवेश कर जाते हैं जो अस्थायी बने रहते हैं और निकलते नहीं हैं। कताई से करते समय विस्कोस रेशा पीला, एसीटेट रेशा रंगहीन और कुप्रामोनियम रेशा सफ़ेद होता है। इलास्टिसिटी के बारे में आप चर्चा करते हैं तो देखते हैं कि Rayon में पर्याप्त प्रत्यास्थता पाई जाती है। क्यूप्रामोनियम रेशे को खींचकर कताई की जाती है जिससे इसमें पर्याप्त लोच आ जाता है। इस कारण ये रेशे अपनी मूल लंबाई को शीघ्रता से प्राप्त कर लेते हैं। इसी तरह विस्कोस Rayon में भी अत्यधिक प्रत्यास्थता पाई जाती है। इन्हें निर्मित करते समय घोल को कुछ बड़े व्यास के स्पिनरेट के छिद्रों से होकर गुजारते हैं। इसके बाद इन्हें खींचकर और ऐंठन देकर धागा बनाते हैं। इस कारण क्रश होने अथवा मुड़ जाने के पश्चात भी ये स्वतः अपनी मूल आकृति को प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद देखते हैं इसकी प्रतिस्कंदता, रेजिलियंसी। Rayon वस्त्रों में ऊन एवं सिल्क से कम प्रतिस्कंदता पाई जाती है। थोड़े समय तक व थोड़ा सा खींचने के पश्चात तो ये अपनी पूर्वाकृति को प्राप्त कर लेते हैं, परंतु अत्यधिक समय तक अत्यधिक अगर खींच देते हैं आप तो ये अपनी पूर्वाकृति को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इस कारण वे फैले फैले ही रह जाते हैं। जैसे मान लो कि आपकी नाइटी है और लंबी बाजू का है या आपने ब्लाउज बनवाई है लंबी बाजू का, तो जहाँ से आपकी कोहनी है वहीं से ये खिंच जाएंगे और वो कोहनी का आकार कहीं जैसे हो जाएंगे। इसी तरह से अगर आपने सलवार बनाया है Rayon का और जहाँ से आपका टाइट सलवार है और जहाँ से आपका घुटना आता है तो वहाँ से ये फैल जाएंगे, जो वापस अपनी पोजीशन को प्राप्त नहीं कर लेंगे। और जहाँ से ये फैल जाते हैं वहीं से रेशे कमज़ोर और निर्बल हो जाते हैं।
इसके बाद देखते हैं इसका ताप एवं विद्युत संवाहकता, हीट एंड इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। तो Rayon की निर्माण विधि पर इसकी ताप एवं विद्युत संवाहकता निर्भर करती है। जैसे क्यूप्रामोनियम Rayon का ता Rayon ताप का अच्छा कुचालक होता है, साथ ही इसके रेशे अत्यंत बारीक होते हैं। इस कारण वस्त्र काफ़ी हल्के और सुंदर होते हैं। ये वस्त्र गर्मी के लिए अनुकूल होते हैं, ये त्वचा को शीतलता प्रदान करते हैं। विस्कोस Rayon को देखोगे तो ये भी ताप का अच्छा कुचालक होता है, परंतु इसके रेशे कुप्रामोनियम से थोड़ा मोटे होते हैं, जिससे भारी वस्त्रों का निर्माण होता है। वस्त्र के भारीपन के कारण त्वचा को कम शीतलता प्रदान मिलती है, परंतु इनमें नमी सोखने की क्षमता अत्यधिक होती है। एसीटेट Rayon का देखोगे तो ताप के बुरे संवाहक होते हैं, अतः इनसे निर्मित परिधान गर्मी के मौसम के लिए अनुपयुक्त रहते हैं। गर्मी में पहनने से ये पसीना नहीं सोख पाते हैं, जिस कारण त्वचा में चिपचिपाहट हो जाता है। आर्द्र और नम मौसम में इसे बने परिधान पहनने पर आपको कष्ट प्रतीत होते हैं, जैसे कि आपको आप अगर आप टेरिलीन, डेक्रोन, नायलॉन के वस्त्र अगर आप गर्मी के दिन में पहनते हो तो इससे जो इतना आपको कष्ट होता है और जिस तरह से जलन होती है, इस तरह से एसीटोट Rayon के वस्त्र पहनने से भी होते हैं। ताप एवं विद्युत संवाहकता के अभाव में ये वस्त्र स्थैतिक विद्युत प्रभाव, स्टैटिक इलेक्ट्रिक चार्ज का निर्माण करते हैं। इसी कारण ये पहनने पर तकलीफ देह होते हैं। सेलुलोज एसीटेट Rayon का उपयोग गर्म वस्त्र के नीचे लगाए जाने वाले अस्तर के रूप में किया जाता है। रगड़ और घर्षण का प्रभाव मैंने आपको पहले ही बताया कि Rayon के वस्त्रों को अधिक रगड़ करके नहीं धोएं, इसका बुरा और हानिकारक प्रभाव पड़ता है। इससे रेशे निर्बल हो जाते हैं। बार बार रगड़ने से इनकी चमक कम हो जाती है, इसलिए इनकी धुलाई अत्यंत सावधानी पूर्वक जैसे आप रेशम का करते हैं उनका करते वैसे ही करें। भीगने के पश्चात इनके रेशे शक्तिहीन हो जाते हैं, इसलिए जब ये भीगे हुए स्थिति में रहें तब उनको ज़्यादा ब्रश से रगड़ करके मत धोएं, अन्यथा वहीं से आपका वस्त्र फट जाएगा और उनकी आकृति भी बिगड़ जाएगी। संकुचन देखोगे श्रिंकेज, तो श्रिंकेज में भी Rayon में सिकुड़ने का अवगुण विद्यमान रहता है। इसके कारण इनसे बने वस्त्रों के व्यर्थ हो जाने की आशंका रहती है। परिसज्जा करते समय संकुचन प्रतिरोधी बनाने का प्रयास किया जाता है। संकुचन प्रतिरोधी धागे ही परिधान हेतु उपयोगी होते हैं। नेक्स्ट है सफाई और धुलाई, वॉशेबिलिटी एंड क्लीनलीनेस। Rayon की सतह काफ़ी चिकनी और चमकदार होती है, इसलिए इस पर से धूलकण, गंदगी आदि फिसल कर नीचे गिर जाते हैं, जिससे वस्त्र जल्दी गंदा नहीं हो पाता है। अतः इसे नित्य प्रति धोने की आवश्यकता नहीं होती है। इसकी धुलाई करते समय अतिरिक्त सतर्कता, एक्स्ट्रा केयर की जरूरत होती है।
भीगने के पश्चात रेशे 25 से 30 परसेंट तक शक्ति खोकर निर्बल पड़ जाते हैं, इसलिए इन्हें हल्के हाथों से दबा दबा कर धोना चाहिए। रगड़ने से वस्त्र फट जाएँगे, कसकर निचोड़ने से भी रेशे कमज़ोर होकर नष्ट हो जाएँगे। धोते समय नर्म, मृदु और उदासीन साबुन अथवा गुनगुने पानी का प्रयोग करना उत्तम रहता है। इन पर सूखी धुलाई अगर करें, ड्राई क्लीनिंग करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और महँगे कपड़े पर तो ड्राई क्लीनिंग ही किया जाना चाहिए। और अब देखते हैं क्रीज रेजिस्टेंस, जिसको हम सलवट प्रतिरोधकता कहते हैं। Rayon वस्त्रों में सलवट प्रतिरोधकता का अभाव होता है, परंतु कभी-कभी इन इसमें पड़े सलवट यूँ ही वस्त्र को लटका कर रखने के पश्चात स्वतः ही दूर हो जाते हैं। वस्त्र की परिसज्जा करते समय विशेष प्रक्रियाओं द्वारा इनकी सलवट प्रतिरोधकता को बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। धूप एवं प्रकाश का प्रभाव नेक्स्ट देखते हैं। तो effect of sunlight and exposure भी आप देखोगे तो कोई सा भी वस्त्र हो, चाहे आप Rayon लीजिए, कॉटन लीजिए, सिल्क लीजिए, अगर आप लंबे समय तक धूप में आप सुखाते हो कपड़े को तो उसका हानिकारक प्रभाव पड़ेगा। अधिक लंबे समय तक धूप में पड़े रहने से इसके रेशे निर्बल होकर के कमज़ोर हो जाते हैं और इनका रंग और चमक भी निकल जाता है। इसलिए रंग और चमक की दृष्टि से इसके वस्त्र को धूप में और प्रकाश में ज़्यादा नहीं सुखाना चाहिए। चाहे कोई सा भी कपड़ा हो, धूप का तो हानिकारक प्रभाव पड़ता ही है। चूँकि Rayon का वस्त्र रंग और चमक की दृष्टि से धूप से कम प्रभावित होता है तो इसका आप चाहे तो पर्दा बना सकते हैं। नेक्स्ट है फफूंदी और कीड़े का प्रभाव। Rayon के वस्त्र जल्दी ही फफूंदी से प्रभावित हो जाते हैं क्योंकि इनमें सेलुलोज होता है। इनका आधार क्या है बनाने का वस्त्र का? सेलुलोज है, कॉटन लीटर्स है, बांस की लुगदी है या लकड़ी की लुगदी है, तो इनको जल्दी से कीड़े इनमें लग जाते हैं और इनको ख़त्म कर देते हैं। इसलिए इनको फफूंदी और कीड़ों से बचाने के लिए परिसज्जा इस तरह से की जाती है ताकि कीड़े का प्रभाव इस पर नहीं पड़े। नेक्स्ट है आर्द्रता प्रतिधारण और अवशोषकता, moisture regain and absorbency. Rayon की निर्माण विधि पर इसकी अवशोषकता निर्भर करती है। क्यूप्रामोनियम एवं विस्कोस Rayon में पानी सोखने की क्षमता अधिक होती है, इसलिए इनसे बने परिधान गर्मी के मौसम के लिए अनुकूल होते हैं। परंतु एसीटेट Rayon पसीना अथवा पानी को अवशोषित नहीं कर पाते हैं। इस कारण आर्द्र मौसम में, बरसात के मौसम में या गर्मी में के मौसम के लिए ये अनुकूल नहीं होते हैं और इस मौसम में अगर इस वस्त्रों को पहना जाए तो ये कष्टकारी होते हैं।
एसीटेट वस्त्र के रेशों तक पानी प्रवेश नहीं कर पाता है, साथ ही शीघ्रता से सूख भी जाता है, इसलिए इनसे छाता, बरसाती या बरसात के परिधान आदि बनाए जाते हैं। Rayon की आर्द्रता प्रतिधारण क्षमता तेरह परसेंट तक होती है। उसके बाद देखते हैं सूखे ताप का प्रभाव और दाह्यता, effect of dry heat and combustibility. Rayon के वस्त्रों पर सूखे ताप का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, अतः इन पर कम गर्म इस्त्री की आवश्यकता पड़ती है। गर्म इस्त्री से धागे की रचना चपटी हो जाती है, साथ ही साथ उनमें अजीब प्रकार की चमक उत्पन्न हो जाती है, जिससे वस्त्र की सुंदरता नष्ट हो जाती है। एसीटेट तथा ट्राई एसीटेट Rayon ताप सुनम्य होते हैं, इसलिए ताप द्वारा इन पर अस्थायी नमूने, प्लेट्स, चुन्नटे, डिजाइन आदि बनाए जाते हैं। Rayon के रेशे तीव्र ज्वलनशील होते हैं। क्यूप्रामोनियम एवं विस्कस रेशे 350 डिग्री फ़ारेनहाइट ताप पर शीघ्रता से जलने लगते हैं। लौ हटाने के पश्चात इनके किनारे पर कड़े मोती हार्डवुड के सदृश अवशिष्ट पदार्थ जम जाते हैं। तो ये रहा Rayon की भौतिक विशेषताएं। आगामी वीडियो में Rayon के रासायनिक विशेषताओं के बारे में चर्चा करूंगी। तब तक मुझे जाने की इजाज़त दें। धन्यवाद, नमस्कार। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।